Hello students, welcome to you all in your English class. Today we are going to discuss poem third, Keep Quiet. Keeping quiet यानी शांत रहने में, कीपिंग क्वाइट यानी शांत रहने में, इंट्रोस्पेक्शन करने में हमें क्या अनुभव होता है वो पोइट इस माध्यम से बताना चाहता है। पोइट कौन है आपका? नेबुलो नुरेडा। नेबुलो नुरेडा एक नोबल प्राइज़ इन्होंने जीता है लिटरेचर में, ठीक है, 1971 में। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग पोएम लिखते हैं ये, ठीक है। ऐसी इमेजेस यूज करते हैं जो इजीली अंडरस्टूड हो जाती है, ठीक है। In this poem also Neruda talks about the necessity of quietness, यानी क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन। क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन होता है आत्म शांत मन से जब हम अंतर निरीक्षण करते हैं अपने आप को, तो उसकी नेसेसिटी हमारे लिए क्यों है, या creating a feeling of mutual understanding among human being. तो ये आपका बेसिकली थीम रहेगा पोएम का कि पोएम किस बारे में है, ठीक है। बिफोर you read में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि what does the title of the poem suggest to you, कि पोएम का टाइटल आपको क्या सजेस्ट करता है। What do you think of the poem is about, आप क्या सोचते हैं कि पोएम किसके बारे में होगी, ठीक है। तो सोचिए एक मिनट, अब हम पोएम स्टार्ट करते हैं। पोएम में पोइट क्या कहता है, now we will count to twelve and we will keep, we will all keep still, कि हम ट्वेल्व तक काउंटिंग करते हैं और सभी चुप रहते हैं, ठीक है। यानी जब हम किसी को, आपने देखा होगा किसी को गुस्सा आता है तो वो क्या करता है, काउंटिंग शुरू कर देता है ना। उल्टी गिनती, गिनती शुरू, सलमान खान की फिल्म में हम देखते हैं ना कई बार उसको गुस्सा आता है और वो काउंटिंग शुरू कर देता है, ठीक है ना। तो इसमें भी पोइट क्या कहना चाहता है कि जब हम काउंटिंग शुरू कर देते हैं कि हम, हमें चुप रह के अपने आप मन ही मन में काउंटिंग शुरू करनी चाहिए ट्वेल्व तक, ठीक है ना। और तब तक क्या करना चाहिए, बिल्कुल स्टिल रहना चाहिए, यानी बिल्कुल शांत रहना चाहिए, ठीक है ना। पोइट लोगों से क्या आह्वान करना चाहता है कि जो क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन है यानी शांत अंतर निरीक्षण है उसके महत्व को समझें और अपने आंतरिक विचारों को जांचें एक तरह से, ठीक है ना। पूरी तरह से खामोश बैठे रहें, ठीक है। और इसलिए हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले बारह तक गिनती गिननी चाहिए, काउंटिंग करनी चाहिए, ठीक है। केवल इतने समय तक ही शांत रहना चाहिए कि धीरे धीरे ट्वेल्व तक काउंटिंग करें, तब तक हम शांत बने रहें, ठीक है। तो वास्तव में पोइट क्या कहना चाहता है कि वह केवल इतना ही कहना चाहता है कि अपने अंदर झांके और अपने आप को एनालाइज करें कि ज़्यादा समय की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ ट्वेल्व तक की काउंटिंग की ज़रूरत होती है। अब आगे पोइट क्या कहता है, for once on the face of earth let's not speak in any language, let's stop for one second Not move our arms so much. अब पोइट क्या कहता है कि पूरी धरती के लोग यद्यपि वो एक, केवल एक बार ऐसा कर लें, निश्चित होकर, निश्चल होकर बिल्कुल शांत बैठ जाएँ, ठीक है, और कोई बातें ना करें, कोई लैंग्वेज यानी किसी कोई बात ना करें, किसी भी भाषा में कोई बात ना करें, ठीक है, ऐसा वो केवल एक सेकंड के लिए करें, ठीक है। और not move our arm so much means कि उस समय के दौरान कोई शारीरिक गतिविधि ना करें, यानी फिजिकल मूवमेंट ना करें, ठीक है। It would be an exotic moment with without rush, without engines, we would not be, sorry, we would all be together in a sudden strangeness. तो पोइट क्या कहता है कि यह एक पल बहुत एग्जॉटिक होता है, एग्जॉटिक होता है, बिल्कुल विचित्र होता है एक तरह से, ठीक है। रस होता है भाग दौड़, ठीक है, हरी में रहते हैं हम, जल्दबाजी में रहते हैं सारा दिन, ठीक है। तो पोइट क्या कहता है कि जो ये पल है ना बहुत स्वीट होता है हमारे लिए और काफ़ी एग्जॉटिक होता है, मतलब विचित्र होता है। यहाँ इस पर कोई विदाउट रस होता है, ये विदाउट रस यानी विदाउट हरी, बिना भगदड़ के होता है, कोई भगदड़ नहीं होती। Without engines, engines means machines, ठीक है ना, कि मशीनों का शोर शराबा नहीं होता। We would all be together, कि हम जब खामोश बैठते हैं तो हम स्वयं को इकट्ठा महसूस करते हैं, ठीक है, टुगेदर हम अपने आप को इकट्ठा कर लेते हैं। इन अ सडन स्ट्रेंजनेस, वे वो स्ट्रेंजनेस मतलब उस अद्भुत अनुभव को अचानक हम महसूस करेंगे ट्वेल्व तक काउंटिंग करके, ठीक है। अब आगे पोइट क्या कहता है कि fisherman in the cold sea would not harm whales and the man gathering salt would look at his hurt hand. अब पोइट क्या कहता है, पोइट कहता है कि जो अंतर्निरीक्षण द्वारा हम क्या करते हैं, विभिन्न लोगों में पैदा कर सकते हैं, अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट लोगों में, ठीक है। यहाँ पोइट क्या कहता है कि जो ठंडा कोल्ड सी है, ठंडे सागर में घूमने वाले मछुआरे व्हेल मछलियों को, वेल वेल मतलब वेल मछलियाँ होती है ना, वेल मछलियों को हार्म पहुंचाना बंद कर दे, ठीक है ना। एंड मैन गैदरिंग सॉल्ट, अब क्या कहता है कि जो केवल मछलियाँ पकड़ेंगे जो केवल उतनी ही मछलियाँ पकड़ेंगे जितनी उनके जीवन के लिए ज़रूरत होगी। और जो मैन साल्ट इकट्ठा करते हैं, नमक इकट्ठा करते हैं कि समुद्र तट पर जो नमक इकट्ठा करने वाले व्यक्ति अपने हाथों की तरफ देखेगा और उतना ही, उतने से ही संतुष्ट महसूस करेगा जितना वह पहले इकट्ठा कर चुका है। हर्ट हैंड यानी जब हम नमक को इकट्ठा करते हैं तो हम देखते हैं ना, नमक से हाथ गल जाते हैं ना एक तरह से, तो वो क्या कहना चाहता है कि अपने हैंड्स को हर्ट नहीं करेगा, वो उतना ही नमक इकट्ठा करेगा जितना उसकी ज़रूरत है, ज़रूरत से ज़्यादा इकट्ठा मत करो। अब those who prepare green wars, wars with gases, wars with fire, victory with no survivors would put all clean clothes and walk about with their brothers in the shade doing nothing. आप पोइट क्या कहता है कि जो लोग those those किसके लिए है? पीपल्स के लिए। कौन से पीपल? जो हमेशा प्रिपेयर करते रहते हैं, क्या नए नए युद्ध का बहाना खोजते रहते हैं, नए नए युद्धों के लिए तैयार रहते हैं। कैसे युद्ध? ऐसे लोग क्या कैसे कैसे युद्ध खोजते हैं? वॉर विद गैसेस, गैसों से घातक गैस छोड़ देते हैं ना, बेहोश करने वाली गैस है ये, हंसाने वाली गैस है ये, ठीक है। तो गैसेस से, वॉर्स विद फायर, शस्त्र से हथियार। अभी आप कोविड देख रहे हैं ना, कोविड वो भी तो क्या है, एक ऐसा तैयार किया गया है जी, मतलब बैक्टीरिया या जो भी कह लो कि उससे क्या हो जाती है, दूसरे में इन्फेक्शन फैल जाता है। तो ये भी तो ह्यूमन मेड है ना, ये भी एक तरह से वॉर ही है, ठीक है, जो पैदा कर रखा है, ठीक है, ये भी तो ह्यूमन ने पैदा किया है कि जो युद्ध चाहते हैं एक तरह से, ठीक है ना। तो और क्या करते हैं वो, विद फायर, फायर से खेलते हैं, ठीक है, और क्या हथियार बनाते रहते हैं, शस्त्र तैयार करते रहते हैं, ठीक है। ऐसे लोग जो युद्धों को जीतने की कामना रखते हैं तो वो विक्ट्री, विक्ट्री तो मिल जाएँगी उनको, जीत तो मिल जाएँगी, विद नो सर्वाइवर्स। सर्वाइवर्स यानी मतलब तब कोई जिंदा ही नहीं रहेगा। विक्ट्री उसको मिल गई, लेकिन युद्ध के पश्चात और अगर कोई व्यक्ति बचा ही नहीं रहा तो युद्ध जीतने का फ़ायदा क्या हुआ, ठीक है। तो ये भी अंतर्निरीक्षण के द्वारा जब इंट्रोस्पेक्शन करते हैं तो स्वयं को वो बदला हुआ महसूस कर पाएँगे। Would put up on clean clothes, कि वे वस्त्रों को, अपने क्लोथ्स को अपने शत्रुओं के रक्त के धब्बे नहीं लगाएँगे, मतलब वो साफ कपड़े पहनेंगे, मतलब शत्रुओं को भी अपना भाई समझेंगे। Talks about with their brothers, उनको अपना ब्रदर्स मानेंगे, अपना भाई मानेंगे, ठीक है। और अपने भाइयों के साथ वॉकिंग करेंगे, ठीक है ना, घूमने जाएँगे, जिन्हें वे पहले अपना शत्रु समझते थे। Instead of doing nothing, अब वे और कुछ नहीं करेंगे, ठीक है, और उनके पास अब करने को लिए कुछ नहीं होगा। वो क्या करेंगे, पेड़ों की छाँव में घूमने का आनंद लेंगे और कुछ नहीं करेंगे। अब कवि का यहाँ कहने का क्या भाव है कि सब भाग दौड़, चिंता, लड़ना समाप्त हो जाएगा यदि मनुष्य अपने अंदर झांकेगा, ठीक है, कुछ समय निकाल के अंतः निरीक्षण करेगा, अगर अपने आप को टाइम देगा, इंट्रोस्पेक्शन करेगा, ठीक है, शांत बैठ के इंट्रोस्पेक्शन करेगा अपने अंदर, तो ये सब समाप्त हो जाएँगे और पेड़ों की छाँव में फिर घूमने लगेंगे और शत्रुओं को भी अपना भाई मानेंगे। What I want should not be confused with total inactivity. Life is what is about. I want no truck to no truck with death. If we were not so single-minded, all keeping our lives moving, and for once should do nothing, perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves, of threatening ourselves with death. अब यहाँ पर पोइट का क्या मतलब है कहने का, पोइट क्या कहना चाहता है कि जब हम अपने आप बिल्कुल निश्चित हो जाएँगे, ठीक है ना, अपने आप को शांत कर लेंगे, अपने अंदर झांकना सीख जाएँगे, तो क्या नहीं होगा, सभी क्रियाएँ हमें एक तरह से बंद कर दें, मतलब जो भी एक्टिविटी हम कुछ भी ना करें। What I should not be confused, मैंने ये कह दिया कि सब क्रियाएँ बंद कर दे तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। With total inactivity, total inactivity मतलब अंतर्निरीक्षण के पक्ष में कोई भी बात जो टोटल इनएक्टिविटी के लिए निष्क्रिय, निष्क्रिय, निष्क्रियता होती जाती ना इनएक्टिविटी, तो इनएक्टिविटी नहीं मान लेनी चाहिए। जो बात पोइट क्या कहना चाहता है कि life is what it is about, जीवन तो वही है जो इसका संबंध है जीवन से। I want no truck to death कि मैं मृत्यु से इसका संबंध नहीं बना रहा, जीवन का संबंध तो जीवन से ही है। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि इनएक्टिव हो जाओ। इनएक्टिव कब होते हैं? जब डेथ आती है तभी तो इनएक्टिव होते हैं ना। तो मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि तुम बिल्कुल क्या हो जाओ, मृत्यु से संबंध बना लो। जीवन का संबंध तो जीवन से है। तो पोइट क्या कहता है कि जीवन को चलते रहना चाहिए। If we were not single minded, अपनी क्रियाओं को हम दृढ़ निश्चय से एकाग्रचित कर पाएँगे ना तभी। यदि हम ऐसा नहीं करते तो स्वयं को हम बड़ी शोचनीय स्थिति में डाल लेते हैं। ह्यूज साइलेंस नहीं रखते हम तो हम क्या करते हैं, इंटरप्टेड विथ this sadness, हम एक सैडनेस में घुस जाते हैं। नेवर अंडरस्टैंडिंग our self, और अपने आप को नहीं समझ पाते। Of threatening our self with death, और इस तरह से हम क्या करते हैं, अपने आप को, अपने जीवन को मृत कर लेंगे अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो। अगर हम स्वयं को नहीं समझ पाएँगे, our self, हम अपने आप को ही नहीं समझ पाएँगे, तो हम एक तरह से अपने आप को मृत कर लेंगे, यानी डेथ बना लेंगे अपने आप को। इस तरह इस बात के घटित होने का एकमात्र क्या तरीका है कि हमें क्या करना चाहिए, अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट में पोइट क्या कहना चाहता है। Perhaps the earth can teach us, कि शायद जो अर्थ है, जो पृथ्वी है, वो हमें शिक्षा दे रही है, ठीक है। शिक्षा कैसे दे रही है कि धरती का उदाहरण देकर पोइट क्या कहना चाहता है कि एक एग्जाम्पल दे रहा है अर्थ का, वो क्या समझाना चाहता है कि हमें धरती से कुछ सीखना चाहिए, हमें धरती का उदाहरण देकर धरती को कुछ सीखना चाहिए। कैसे सीखना चाहिए? As when everything seem dead, जब सब कुछ डेड हो जाए, सब कुछ ख़त्म हो जाए, तो हमें धरती से सीखना चाहिए, ठीक है। कैसे? जैसे हम, हमें लगता है, क्या लगता है, Perhaps the earth can teach us, शायद हमें धरती समझा सकती है। As when everything seem dead, कई बार पृथ्वी हमें क्या लगती है कि मरी हुई प्रतीत होती है, ठीक है, मरी हुई प्रतीत होती है। And later prove to be alive, और बाद में वो क्या करती है, अपने आप को, अपने आप को साबित कर देती है कि वो जीवित है। मतलब क्या हुआ कि जब सर्दी का कभी पतझड़ ऋतु आती है तो एक तरह से सभी पत्ते झड़ जाते हैं, एक तरह से उदास हो जाती हैं। लेकिन जब वापस स्प्रिंग सीजन आता है, वसंत ऋतु आती है तो नए रंग आते हैं, नई मतलब फूलों फूल फल सब कुछ आते हैं, तो एक तरह से अलाइव हो जाती है अर्थ, ठीक है। तो हमें भी क्या करना चाहिए कि थोड़ी देर के लिए शांत बैठकर अपने आप को क्या करना चाहिए, इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए, अंतर्निरीक्षण करना चाहिए, और फिर हम, हमारी यात्रा क्या हो जाएगी, एक नए तरह से हम रिफ्रेश हो जाएँगे, यानी हमारे अंदर भी ताजगी आ जाएगी, नई ऊर्जा आ जाएगी, नए दृष्टिकोण के साथ जब हम काम करेंगे तो और भी अच्छा करेंगे, हम और भी अलाइव हो जाएँगे। अब पोइट क्या करता है, now I will count up to twelve and you keep quiet, I will go. अब कवि पाठ जो रीडर हैं, रीडर्स को क्या कहता है कि अब मैं तुम्हारे ऊपर सारी बात छोड़ देता हूँ कि तुम बारह तक गिनो, थोड़ी देर के लिए बैठो और अपने आप को अंतर्निरीक्षण करो, I will go, कि मैं जा रहा हूँ, अब तुम क्या करो, कीप क्वाइट, चुपचाप बैठो और अपने ट्वेल्व तक काउंटिंग करो और अपना अंतर्निरीक्षण करो, ठीक है। तो ये आपकी पोइट थी, सॉरी पोइम थी। अब हम इसकी पोइटिक डिवाइसेस देख लेते हैं, पोइटिक डिवाइसेस क्या क्या यूज हुई हैं। अब यहाँ पे देखो, वी will, we will, तो कौन सी पोइटिक डिवाइस हुई, जब कॉन्सोनेंट की काउंटिंग, काउंट रिपीटेशन होता है कॉन्सोनेंट साउंड का, यानी फर्स्ट अल्फ़ाबेट कॉन्सोनेंट होता है, तो कौन सा होता है आपका पोइटिक डिवाइसेस या figure of speech, alliteration. Alliteration क्या होता है, अनुप्रास अलंकार, रिपीटेड कॉन्सोनेंट साउंड, ठीक है। अब यहाँ पे आर्म्स, आर्म्स का दो मतलब निकलते हैं बेटा। आर्म्स का मतलब एक तो होती है हमारी फिजिकल मूवमेंट, ठीक है ना, बाजू को बोलते हैं, अपर लिम्स को बोलते हैं, सॉरी लोअर लिम्स को बोलते हैं। और आर्म्स एक होता है वेपन, ठीक है ना, हथियार, हथियारों को भी तो वेपन आर्म्स बोलते हैं कि हम आर्म्स इकट्ठे कर लिए। जब एक वर्ड्स के एक से ज़्यादा मीनिंग निकले, ठीक है, तो उसमें होता है पन। कौन सी पोइटिक डिवाइसेस होती हैं, पन। पन को क्या बोलते हैं, श्लेष अलंकार, ठीक है। आपने हिंदी में देखा होगा ना श्लेष अलंकार, एक शब्द का एक से ज़्यादा अर्थ निकले, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आगे we would, यहाँ पर भी डब्लू साउंड के बार बार रिपीटेशन हो रहा है तो एलिट्रेशन हुआ यहाँ पे। हार्ट हैंड, ठीक है।
तो इस तरह से आपने पोइटिक डिवाइसेस को ढूंढना है, ठीक है, और लिखना है। जैसे यहाँ पर भी war with W sound repeat हो रही है तो यहाँ पे एलिट्रेशन, क्लीन क्लोथ, यहाँ पर भी एलिट्रेशन यूज हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से आप ढूंढ लोगे। जैसे वी वर, मोस्टली यहाँ पर एलिट्रेशन प्रचुर मात्रा में यानी काफ़ी मात्रा में हुआ है यूज, ठीक है। तो ऐसे ऐसे आपने ढूंढ लेना है, ठीक है।
पर पोइट ने एक और पोइटिक डिवाइस यूज की है जिसको सिंबोलिज्म कहते हैं, ठीक है। पोइट यूजेस अर्थ, ठीक है, सिंबल ऑफ अर्थ, ठीक है। सिंबल ऑफ अर्थ कैसे है? विंटर वेकेशन में जब विंटर होता है, विंटर सीजन, तो पृथ्वी कैसी लगती है? Earth seems to be dead, कि बिल्कुल डेड लगती है, क्योंकि सभी एक्टिविटीज़ बंद हो जाती है ना, एक तरह से फ्रीज हो जाती है अर्थ। तो poet uses symbol of earth. When winter came, earth seem to be dead and rather in spring season, जब वसंत ऋतु आती है तो it is proved that it is alive because it has new colour and beauty, ठीक है। पेड़ों पर नई नई पत्तियां आ जाती हैं, ठीक है, नए नए फूल आ जाते हैं, तो पृथ्वी कैसी लगती है? अलाइव लगती है, ठीक है। तो यहाँ पर पोइट, पोइट ने क्या यूज किया है? सिंबल यूज किया है, किसका? अर्थ का, ठीक है।
कई बार ये भी आ सकता है कि कीप क्वाइट का मतलब क्या हुआ, पोइट क्या कहना चाहता है यहाँ पर, ठीक है। तो वो हम क्वेश्चन आंसरों में करेंगे, क्वेश्चन आंसर अलग से करेंगे। और इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं कल तक आपका गूगल फॉर्म डाल दूंगी। गूगल फॉर्म में आपको क्या होगा, क्वेश्चन आंसर मिलेंगे। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपने पोएम को कितना समझा है, ठीक है। उसमें साथ में ये आपका स्कोर आ जाएगा कि कितना आपने स्कोर किया। तो सभी पढ़ते रहें। Thank you.